हेलो फ्रेंड्स, मैं हूं गौरव और इस वीडियो में जिस प्रीमियर लीग के मैच का हम प्रीव्यू करने वाले हैं वो खेला जाएगा बर्नमाउथ वर्सेस न्यूकासल यूनाइटेड के बीच। मैच का वेन्यू होगा बर्नमाउथ एंड किक ऑफ होगा रात में 11 पीएम पे। तो न्यूकासल यूनाइटेड इस सीजन का one of the best Premier League का क्लब रहा है, बहुत ज़्यादा इंप्रेसिव इनका सीजन जा रहा है। इनका मैच है बर्नमाउथ से। अब बर्नमाउथ क्या हुआ था ना, जब इनके मैनेजर चेंज हुए थे वर्ल्ड कप से एक महीना पहले, उसके बाद इनका परफॉर्मेंस बहुत ज़्यादा इंप्रूवमेंट आ गई थी। एक टाइम में टीम जो है 12 या 13 स्पॉट में पहुंच गई थी प्रीमियर लीग में, लेकिन फिर आफ्टर वर्ल्ड कप बर्नमाउथ का परफॉर्मेंस बिल्कुल अच्छा नहीं रहा और अभी ये वापस से रिलीगेशन जोन में आ गई है। जबकि जो न्यूकासल है, अगर मैं आपको पॉइंट्स टेबल दिखाता हूँ तो फिलहाल ये टीम अभी टॉप फोर में है। इक्कीस में हमने दस मैच जीते हैं, दस ड्रॉ, एक लॉस है सिर्फ, चौंतीस गोल स्कोर किए हैं, बारह गोल कंसीड किए और फोर्टीन के पॉइंट। और एक तरीके से देखा जाए तो आउटसाइड चांस है टाइटल रेस में एक तरीके से दिखाई दे रहे हैं। जबकि बर्नमाउथ जिनका वर्ल्ड कप के पहले परफॉर्मेंस काफ़ी सुधरा था, एक टाइम में ट्वेल्व, थर्टीन, फोर्टीन में थी, लेकिन ये वापस वर्ल्ड कप के बाद से रिसेंटली इतना खराब फॉर्म में कि ये वापस से रिलीगेशन जोन में आ गए हैं। बर्नमाउथ अभी नाइनटीन पोजीशन में, इक्कीस में हमने चार मैच जीते हैं, पांच ड्रॉ बारह लॉस हैं, उन्नीस गोल स्कोर किए, लेकिन डिफेंसिवली सबसे वर्स्ट डिफेंस है इनका, 43 कंसीड कर दिया और 17 इनके पॉइंट है। तो फिलहाल इस मैच में ऑल्दो बर्नमाउथ के घर में जरूर हैं और बर्नमाउथ ने अभी रिसेंटली ट्रांसफर विंडो में कुछ अच्छी साइनिंग्स की है, बट स्टिल जो फेवरेट टीम है वो न्यूकासल ही होगी, जिनका पूरी लीग में बेस्ट डिफेंस है और अटैकिंग वाइज भी ये टीम अच्छी है। तो अभी स्मॉल लीग में हम जो है न्यूकासल को ही बैक करके अपनी टीम बनाने वाले हैं। अब मैं आपको एक बार दोनों टीम का लास्ट रिजल्ट दिखाता हूँ। तो बर्नमाउथ अपना last Premier League match one nil narrow margin से ब्राइटन से हार गई, जबकि न्यूकासल ने अपने लास्ट प्रीमियर लीग मैच में एक वन वन का ड्रॉ खेला वेस्ट हैम से। कैलम विल्सन का गोल था और लॉन्ग स्टाफ का असिस्ट था। बाकी मैंने आपको बता दिया इस मैच में ऑल्दो बर्नमाउथ अपने घर में जरूर खेल ली, लेकिन जो फेवरेट टीम है वो न्यूकासल ही होने वाली है। तो सबसे पहले मैं आपको एक चीज़ बता दूं, इस मैच की लाइनअप आने के बाद जो भी फाइनल टीम फाइनल अपडेट्स होगी वो आपको मिलेगी हमारे Telegram Channel में। तो जो मेरे Telegram Channel का लिंक है आपको मिल जाएगा डिस्क्रिप्शन या टॉप पिन comment में, ज्वाइन कर लीजिए। अब मैं आ जाता हूँ डायरेक्ट प्रोबेबल लाइनअप पे। पहले फेवरेट्स न्यूकासल की बात करते हैं, फेवरेट हैं अभी मैं इनके मैक्सिमम यानी कि मैं सेवन प्लेयर न्यूकासल के पिक करूंगा। तो न्यूकासल के लिए अभी भी ब्रूनो गिमारेस इनके मिडफील्ड के टेलिस्मैन इस मैच में सस्पेंडेड हैं। तो न्यूकासल की प्रोबेबल इलेवन देखते हैं। निक पॉप इनके गोलकीपर होंगे, चार इनके डिफेंडर होंगे Trippier, Schar, Botman and Dan Burn. तो फिलहाल इस मैच में अगर किसी एक टीम को क्लीन शीट के लिए बैक करना होगा मैं न्यूकासल को करूंगा। बहुत अच्छा उनका क्लीन शीट का चांस उनके घर में लग रहा है, तो मैं सारे डिफेंडर न्यूकासल के पिक कर रहा हूं, यानी कि फिलहाल मैंने चारों के चारों डिफेंडर पिक किया और ये एक बहुत सेफ स्ट्रेटजी रहेगी। लेकिन ऑन the other hand आप जानते हैं बर्नमाउथ का डिफेंस भी ज़्यादा अच्छा नहीं है, तो न्यूकासल यहाँ चाहे तो दो तीन गोल स्कोर कर सकती है। तो आप चाहो तो सिर्फ तीन डिफेंडर पिक करके किसी एक डिफेंडर को सेक्रीफाइस करके एक एक्स्ट्रा अटैकर ले जा सकते हैं। लेकिन न्यूकासल के अटैक में देखा जाए तो थोड़े से कंसिस्टेंसी में लैक कर रहे हैं कोई कोई अटैकर, सिर्फ एक या दो अटैकर भी ये गोल मारने के लिए डिपेंडेंट है। इस वजह से अभी के लिए मैं इनके सेफ जा रहा हूँ और चारों ही डिफेंडर पिक करके चल रहा हूँ। और ट्रिपियर तो इनफैक्ट स्मॉल लीग में भी कैप्टन वाइस कैप्टनसी के टॉप ऑप्शन रहेंगे, हर चीज़ें करते हैं, अटैकिंग वाइज भी रिटर्न देते हैं, डिफेंसिव वर्क भी करते हैं, क्लीन शीट होने में उसके पॉइंट देंगे, कॉर्नर किक फ्री किक लेते हैं। इस वजह से अगर आपको फॉरवर्ड में किसी पे भी ट्रस्ट नहीं है, आप ट्रिपियर को कैप्टन या वाइस कैप्टन भी कर सकते हैं। और अगर आपको कोई एक डिफेंडर ड्रॉप करके एक एक्स्ट्रा अटैकर लेना है वो बॉटमैन हो सकते हैं, क्योंकि इन सब में थोड़े से जो कम डिफेंसिव पॉइंट है वो बॉटमैन देते हैं। बट फिलहाल मैंने आपको बता दिया मैं चारों ही न्यूकासल के डिफेंडर पिक करके चल रहा हूँ। मिडफील्ड में मैं विलक इग्नोर कर रहा हूँ, रिसेंट फॉर्म अच्छी नहीं है। अभी के लिए मैंने लॉन्ग स्टाफ को भी इग्नोर किया, ऑल्दो इनकी रिसेंट फॉर्म अच्छी है। रिसेंटली इन्होंने एक दो मैचेस में गोल असिस्ट में भी कंट्रीब्यूशन दिया और डिफेंसिव वर्क भी कर रहे हैं थोड़ा बहुत, बट फिलहाल अभी के लिए मैंने लॉन्ग स्टाफ को भी इग्नोर किया है, क्योंकि ये जिस पोजीशन में खेल रहा था डीएमएफ डिफेंसिव मिडफील्डर खेल रहे, वहां से हर मैच में गोल असिस्ट कंट्रीब्यूशन नहीं देंगे। फिलहाल अभी के लिए मैंने विलक और लॉन्ग स्टाफ को इग्नोर किया, लेकिन आपको लग रहा है कोई अटैकर फ्लॉप जाएगा, विल्सन या आप गॉर्डन पिक कर रहे हो फ्लॉप जाएगा, तो आप श्योरली मिडफील्ड में लॉन्ग स्टाफ को कंसीडर कर सकते हैं। अभी मैं जॉलिंगटन, अल्मिरॉन इन दोनों को 100% रिकमेंड करूंगा। अल्मिरॉन इस सीजन टॉप स्कोरर है, इनका 9 गोल एक असिस्ट किया है। ऑल्दो रिसेंटली इनके बहुत ज़्यादा गोल नहीं आए, बट स्टिल जो बंदे ने 9 गोल मारे उसको अंडर एस्टिमेट नहीं कर सकते। दिन होगा ये भी इजीली 1 से 2 गोल मार सकते हैं, तो मैं पिक कर रहा हूँ। और जॉलिंगटन भी अच्छी फॉर्म में है, जॉलिंगटन तो डिफेंसिव कंट्रीब्यूशन भी दे रहे हैं, बिना गोल असिस्ट भी अच्छे खासे पॉइंट दे सकते हैं, और ये बंदा गोल असिस्ट करने में भी केपेबल है, 2 गोल 1 असिस्ट कर चुका है, तो मैं जॉलिंगटन को भी पिक कर रहा हूँ। अभी के लिए मैंने कैलम विल्सन को भी पिक किया है। वर्ल्ड कप के बाद से अच्छी फॉर्म में नहीं थे विल्सन, बट लास्ट जो मैच हुआ उसमें इन्होंने स्टार्टिंग में एक गोल मार दिया था। आई थिंक अब वापस फॉर्म में आते जा रहे हैं, तो मैं विल्सन को पिक कर रहा हूँ। दूसरा ये पेनल्टी में भी है। तीसरी चीज जो बमौत है उनका डिफेंस अच्छा नहीं है, तो यहाँ पे विल्सन और अच्छा कर सकते हैं। बट विल्सन का यह है अगर ये गोल असिस्ट नहीं मारते ना तो ये ज़्यादा पॉइंट नहीं देते, तो मे बी अगर आपको विल्सन नहीं लेने तो आप एंथनी गॉर्डन पे पॉइंट ले सकते हैं, जिन्होंने अभी अभी रिसेंटली एवर्टन से न्यूकासल को ज्वाइन किया, नई साइनिंग है इनकी, और डेब्यू इनका बहुत इंप्रेसिव रहा था, लास्ट के 20 मिनट मिले थे जो लास्ट मैच हुआ था उसमें, और गॉर्डन काफ़ी अच्छे लाइवली दिखे थे, काफ़ी स्किल्स वगैरह है, पेसी है, तो मैं भी पॉइंट लेना ले सकते हैं, लेकिन फिलहाल मैं अभी के लिए विल्सन के साथ ही गया हूँ। एक और चीज़, अगर आप पीछे से तीन ही डिफेंडर ले रहे, बॉटमैन हटा रहे हैं, तो आप विल्सन और गॉर्डन दोनों को भी पिक कर सकते हैं, क्योंकि बमौत का डिफेंस ज़्यादा अच्छा नहीं है, तो ऐसा हो सकता है दोनों आपको अच्छे कंट्रीब्यूशन दे दे। बट फिलहाल गॉर्डन अभी नए नए हैं, अभी के लिए मैंने पिक नहीं किया। अभी मैं विल्सन, एल्मिरॉन, जॉलिंगटन और मैं पीछे से चारों डिफेंडर को पिक करके चल रहा हूँ। तो ये न्यू कासल यूनाइटेड की प्रोबेबल 11 थी। लगभग सभी चीज़ें मैंने यहाँ से आपको डिटेल में एक्सप्लेन कर दी। पेनाल्टी इनकी विल्सन लेंगे, और ये मैंने न्यूकासल के सीएन के स्टैट लिखे हैं प्रीमियर लीग के। अपोनेंट की बात करने से पहले एक बार फिर से वही चीज़ रिमाइंड दिला रहा हूँ, इस मैच की फाइनल टीम फाइनल अपडेट्स के लिए आपको ज्वाइन करना है हमारे Telegram Channel से। तो जो मेरे Telegram Channel का लिंक है आपको मिल जाएगा डिस्क्रिप्शन या टॉप पिन comment में, ज्वाइन कर लीजिए।
अब हम बात करते हैं बमौत की, तो नेटो इनके गोलकीपर होंगे जो फॉर्मर बार्सिलोना गोलकीपर हैं। आई थिंक ये ज़्यादा टेस्ट होंगे, तो मैं गोलकीपर नेटो को ही पिक कर रहा हूँ। चार इनके डिफेंडर है, स्मिथ, मैफम, सेनेसी और जमोरा। फिलहाल मैंने इनका एक भी डिफेंडर पिक नहीं किया क्योंकि कोई भी बहुत रिलायबल नहीं है, और अगर ये दो तीन चार गोल कंसीड करते हैं तो हो सकता है कुछ कुछ डिफेंडर इनके नेगेटिव में भी पॉइंट दे दे, बट स्टिल आपको किसी के साथ जाना है। जमूरा और सेनेसी के दोनों के डिफेंसिव नंबर अच्छे हैं और जमूरा गोइंग फॉरवर्ड यानी कि अटैकिंग वाइज भी अच्छे हैं, बट फिलहाल के लिए मैंने इनके सारे डिफेंडर स्किप किए हैं और मैं चारों न्यूकासल के डिफेंडर अभी के लिए पिक करके चल रहा हूँ। लर्मा डिफेंसिव पॉइंट दे सकते हैं, लेकिन फिलहाल मैंने इग्नोर किया, लेकिन ये आई थिंक बिना गोल असिस्ट अच्छे खासे पॉइंट दे सकते हैं। श्योरली मिडफील्ड में एक ऑप्शन होंगे, लेकिन अभी मैं दूसरे प्लेयर को पिक कर रहा हूँ, इस वजह से मैंने लर्मा पिक नहीं किया। मैं अभी फिलिप बिलिंग को पिक करूंगा जो डिफेंसिव कंट्रीब्यूशन के साथ साथ गोल असिस्ट मारने में भी केपेबल है box to box. In fact Billing ने चार गोल एक असिस्ट किए हैं, इस वजह से मैं फिलिप बिलिंग को पिक कर रहा हूँ। मैं इनकी न्यू साइनिंग हामद ट्रेओरे को पिक कर रहा हूँ। ट्रेओरे आपको याद होगा अभी हमने लास्ट वीक ही ससोलो का एक मैच कवर किया था, वो इनका लास्ट मैच था वहाँ पे, और इन्होंने वहाँ डिफेंसिव वर्क भी किया था, गोल असिस्ट भी किया था। उसके बाद ये बमौत आ गए थे और इन्होंने डेब्यू में ऑल्दो सिक्सटी मिनट खेले, इनके मिनट्स एश्योर नहीं है, उसमें इन्होंने अच्छे खासे टैकलिंग इंटरसेप्शन के पॉइंट दिए थे, अटैकिंग मिडफील्ड में खेले थे तो इनके बाद गोल असिस्ट मारने का भी चांस आया था। तो मैं एक पॉइंट ले रहा हूँ, मैं हामद ट्रेओरे को फिर से पिक कर रहा हूँ, लेकिन आपको सेफ जाना है, आप लम्मा के साथ चले जाना। मेरा एक और प्लेयर रहेगा मिडफील्ड सेक्शन में लिस्टेड है, वो है ओटारा। इनकी न्यू साइनिंग है, बहुत पेसी विंगर है, राइट साइड से मैं लास्ट मैच में देख रहा था काफी अटैक कर रहा था, काउंटर अटैक में अच्छा हो सकता है और ये डिफेंसिव कंट्रीब्यूशन भी कर रहा था। इस बंदे का सिलेक्शन भी आई है, इस वजह से अभी के लिए मैं ओटारा को भी पिक करके चल रहा हूँ। बट एनी डे आपको लग रहा है ट्रियोरे फ्लॉप जाएंगे या आपको लग रहा है ट्रियोरे नहीं ओटारा फ्लॉप जाएंगे, आप उस एक प्लेयर को हटा के जेफरसन लर्मा को पिक करके चल सकते हैं। एंथनी भी ठीक ठाक है लेकिन कंसिस्टेंट नहीं और सबको पिक नहीं कर सकते, मैं इग्नोर कर रहा हूँ। इनका जो मेन नंबर है होगा इनका न्यू फॉरवर्ड सेमेनियो, ये बंदे को इन्होंने चैंपियनशिप से साइन किया है। पहला मैच ठीक ठाक सा रहा था, एक दो चांस मिले थे, लेकिन ये वो प्लेयर है बिना गोल से ज़्यादा पॉइंट नहीं देगा, इस वजह से मैं यहाँ पे सेमेनियो को पिक नहीं कर रहा हूँ क्योंकि हाई चांसेस मुझे लग रहे हैं कि जो है न्यू कासल है वो क्लीन शीट रख लेगी। तो ये बमौत की प्रोबेबल इलेवन थी, लगभग सभी चीज़ें मैंने यहाँ से आपको डिटेल में एक्सप्लेन कर दी। पेनाल्टी डोमिनिक सोलंकी अगर खेलते हैं वो लेंगे, उनके एब्सेंस में कौन लेगा मैं श्योर नहीं हूँ क्योंकि अभी तक इनकी पेनाल्टी नहीं हुई है। और बाकी ये मैंने इनके सीएन के स्टेट लिखे हैं प्रीमियर लीग के। अभी जो मेरी prediction है इस मैच की, मैं एक नैरो वन नील या एक टू वन न्यूकासल विक्ट्री के साथ जा रहा हूँ। आई थिंक न्यूकासल यहाँ पे एक क्लियर कट फेवरेट टीम होने वाली है। तो अभी ये मेरी डेमो रफ टीम है, गोलकीपर मैंने नेतो लिए, मैंने चारों अभी न्यूकासल के डिफेंडर ले लिए हैं, लेकिन अगर आपको एक एक्स्ट्रा अटैकर लेना है, आपको एंटोनी गॉर्डन पिक करना है, तो मे भी आप बॉटमैन हटा के गॉर्डन को पिक कर सकते हैं। बाकी मैंने जॉलिंगटन को लिया, यहाँ मैंने एल्मिरॉन और विल्सन लिए, वहाँ से मैंने विलिंग, हमद ट्रियोरे और ओटारा पिक किया। लेकिन अगर आपको सेफ जाना है, मे बी आप ट्रियोरे और ओटारा में किसी एक को हटा के वहाँ पे जेफरसन लर्मा को पिक करके चल सकते हैं। फिलहाल फॉरवर्ड में बहुत ज़्यादा कोई रिलायबल कैप्टनसी ऑप्शन नहीं है, इस वजह से मैं अभी के लिए कैप्टनसी ट्रिपियर को ही दे रहा हूँ। वाइस कैप्टनसी में भी मैं अल्मीरॉन या विल्सन में किसी को दे सकता हूँ, लेकिन आपको इनमें ट्रस्ट है अल्मीरॉन विल्सन में, श्योरली इनमें से कोई गोल असिस्ट करेगा तो आप उनमें से किसी को अपना कैप्टन कर सकते हैं। बट बट फिलहाल मेरा कैप्टन ट्रिपियर और वाइस कैप्टनसी मोस्ट प्रॉब्ली मैं अल्मीरॉन को दे सकता हूँ। तो अभी ये मेरी डेमो रफ टीम थी। मेरी अपडेटेड फाइनल टीम के लिए आपको ज्वाइन करना है हमारे Telegram Channel से, तो Telegram Channel का लिंक है डिस्क्रिप्शन बॉक्स में, ज्वाइन कर लीजिए।